अम्ताबाद परखंड शेत्र में महानन्दा बांध तक खराब सरक को लेकर आकरोशित ग्रामिनों ने विरोध परदशन किया आपको बता दें कि परखंड शेत अंतरगत पूर्वी करी मुलापूर पंचायत अंतरगत नीरपूर से पहारपूर महानन्दा बांध तक जाने वाली सरक पूरी तरह से जरजर हो चुकी है ये सरक कई गावों को परखंड मुख्याले से जोड़ती है खराब सरक के कारण यहां आए दिन घटनाए होती रहती हैं वहीं बच्चों को भी स्कूल जाने में काफी घटनाईयों का सामना करना पड़ता है खासतोर पर बरसाथ के मौसम में लगवग तीन महें तक सरक कीचर में बनी रहती है जिस कारण लोग घरों में कैद हो जाने पर मजबूर हो जाते हैं सरक पर लगे बोर्ड के अनसार इसका निर्मान भाई कंस्ट्रक्शन से प्राइवेट लिमिटर के द्वारा 2017 में किया गया है रामिड़ों ने सिला परशासन से सरक की जल से जल्द मरमति किये जाने की मांग की है सबसेते हैं चलि पर वना सबांधे सबसेते हैं वैंक आरे बुर्ध माशियार्य पर श्रूर्ष democrає जंदे लिए है इसका अब तक रिपेरिंग एक बार भी नहीं हुआ और इस रोड में पानी काफी जम हो जाता है हम लोगों का नियर बाई मिडिल इसकुल निरपूर परता हमारे गराम के बच्चे जितने भी है वो इसकुल नहीं जा सकता है ना कभी कोई ड्रेस पन कर जाता लगबक तीन म सबी लोगों का आना जाना इसी रोड से है तो हम सब मांग करते हैं कि इसका रिपेरिंग अच्छा से हो और हमारे बच्चे इसकुल असानी से जा सके सराम लोग यहीं दिक्कत है कि सर यह जो रोड है इसमें सर लगबक तीन फूट पानी जमाओं हो जाता है और उसके इस प परखंड जो हमदाबाद है उसको आने में यह पताने कि यहां गड़ा है कि वहां गड़ा तो इस वज़े से जो जब गिर जाते हैं तो उसका किसी का पई टूडिया किसी का हथ पढ़ गया यही सब समझे और जब कि यहां पे पर पंचाईद भवान है यहां पे कोई प्रो संसे यही मांगा है कि इस रोट का जो है मतलब काम जल्द से जल्द करवाया जाए ताकि आने जाने वाले को रागीर को जो है दिक्कत ना हो शशी कुमार टाइम्स न्यूज अमताबाद